दखे कावड यात्रा जो है भगवान शिव को प्रशन करने के लिए किया जाता है लोग तिर्थों से जल ले करके गंगाजी से हरिद्वार से जल ले करके सरोवर से जल ले करके यात्रा करते हैं और जाते भगवान शिव के उपर जलाविशेक करते हैं सबसे बड़ी बात है कि सावन में जलाविशेक करने से जल की बृष्टी होती है एक तो ये बात है दुसरी बात जलाविशेक करने से मनुष्य के शमपून पाप और ताप नश्ठ हो जाते हैं. जलाविशेक के संदर्व में ऐसा कहा जाता है कि एक बार भगवान शिव ने जब समुदर मन्थन के समय जब विश को ग्रहन कर लिया तो उनको जलन होने लगी गले में तो उस समय जो है सभी देवताओं ने जो है और किसी ब्रह्मा ने की कि भगवान शिव को जल से असनान कराएगा तो यह प्रतीक है भगवान शिव को जल से असनान कराएगा मैं उसके पाप और ताप को नश्ट कर दूँगा इसलिए भगवान जो है सबसे पहले महाराज रावन ने कावर यात्रा की सुरुवात की और उन्होंने पहले कावर यात्री महाराज रावन जब भगवान शिव ने विश्र को ग्रहन कर लिया समुद्र मंथन के बाद जब ज्वाला सांत नहीं होई तो बागपत के पास एक शीव मंदीर है पुरा के महादेव हैं उन्हीं महादेव की जलाविशेग किया था महराज रावन ने तो वहीं से परंपरा चलने लगी और भगवान शीव ने का कि कि जो हमारे पर जल्व डालेगा या जलाविशेग करेगा मैं उसके संपूर पाप और ताप को हरन कर लूँगा इसलिए जलाविशेग किया जाता और प्रथम जो है जलाविशेग करने वाले यात्री जो थे वो महाराज रावन थे तिर थे यात्री थे महाराज रावन थे ज झाल झाल